मैय सम्मार योजना है, वो दिसंबर से मैय सम्मार योजना को बढ़ा करने हजार रुपेका है, उसको बढ़ा करके दो हजार पाद रुपेका है, शौगात तो आपको अधिक रिदों, इससे बता दिया जाएगा, बहुत सारी चुछे हैं, 12 सिर्फूर नहीं हैं इसकूल के लिए है, वांटे के लिए है, कैसा रिखिगी में है, और इसमें एक महत्पुर्ण कनाच कहना हुई है, और वो है कि ठार्खन के आदि आदि के बोलो है, ले जाया, जाकर बसा दिया गया हुई है, इसमें असाफ को अंदमानिक को बाहर हो, अन्य जगहों पर मुलवासी, आदिवासीों को बड़त दिया है, वर्शों से वहाँ पर रहे हैं, वामने जोग के द्वारा उपरा दे जाये गया, काम कराने के लिए, और लगभग इनकी शंक्या पंदरा से बीस बार, मुझे कई बार उन लोगों के द्वारा हमारी मुलाकात होती रही है, और अपने अधिकार के लिए उन राजियों में संगस्रत, सर्विदित है, यहां के आदिवासी असाम के चाये बगाने वह एक आदिवासी समुदाय के, अंडरमान निकोबार में भी है, वो भी एक आदिवासी, लेकिन उनको अभी भी वहाँ पर आदिवासी की दर्जा प्राप्त हो, और आदिवासी, कल्यान, विवाग मंत्रा रहे के द्वारा जो बनाई जाता ही होतना है, उसका भी लावुद बने है, तो इस अंदर पे हमारे सरकार ऐसे सभी मुलवासी को जार्खन वापस आने का नेवता देती है, और यह जो समस्या है, इस समस्या और आवश्चता को जानने के लिए एक समीति बनाई जाएगी, मंत्री के अस्तर पर उसके नित्रत क्या है, नित्रत पर गयान मंत्री के नित्रत पर और सरुदलिये समीति होगी, और उन जगाओं पर यह पर्तिरिदी मंदल जाएंगे, और वहां के जो समस्या है, उसका अस्तरत करेंगी, उनकी जो अवास की समस्या है, आदिवासी दर्जा की समस्या है, उनको नौकरी की समस्या है, उनकी राज में अधिकार की समस्या है, वो उनको कैसे प्राप्त हो, इस पर राज सरकार की समस्या है, विल्कुल, अधिकार की समस्या है, वो इसमबर से मेडिया की समस्या है, जो हजार रुपेका है, उसको बढ़ा करके, दो हजार फार की समस्या है,